हे दोस्तों, this is Mukesh. Well, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग कहते हैं ऐसे में मैं क्या करता, ऐसे में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा, ऐसे में तुम क्या करोगे, ऐसे में कोई तुम्हें पैसे नहीं देने वाला। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए किस स्ट्रक्चर का यूज किया जाता है, let me tell you. And before that हम लोग पहले ये जानते हैं यहाँ पर जो फ्रेज यूज हुआ है इस फ्रेज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। इसको आप दो अलग अलग तरीके से बोल सकते हैं। ऐसे में इसको इंग्लिश में बोलते हैं in such a way, in such a way या नहीं तो in this condition, in this condition या इन सच अ वे में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर में सबसे पहले राइट करेंगे कंप्लीट सेंटेंस और सेंटेंस को राइट करने के बाद हम लोग लगा देंगे इन सच अ वे या in this condition. Our structure is easily completed. इसको और भी बेटर तरीके से समझते हैं, उसके लिए लेते हैं कुछ एग्जांपल्स। तो आज का पहला सेंटेंस है ऐसे में मैं क्या करता। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे what would I do in such a situation, what would I do in such a situation, या आप कह सकते हैं what I do in this condition. Next sentence, ऐसे में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे no one will help you in such a situation, no one will help you in such a situation, या नहीं तो no one will help you in this condition, no one will help you in this condition. Next sentence, ऐसे में तुम क्या करोगे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे what will you do in such a situation, what will you do in such a situation, या नहीं तो what will you do in this condition, what will you do in this condition. Next sentence, ऐसे में कोई तुम्हें पैसे नहीं देने वाला। इस सेंटेंस के लिए आप कह सकते हैं no one is gonna give you money in such a situation, no one is gonna give you money in such a situation या इन this condition. यहाँ पर गोइंग टू को गोना पढ़ते हैं शॉर्ट में। नेक्स्ट सेंटेंस, ऐसे में कोई तुम्हें पैसे नहीं देगा। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे no one will give you money in such a situation, no one will give you money in such a situation, या नहीं तो no one will give you money in this condition. Next sentence, ऐसे में उसे अकेला छोड़ दो। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे leave him alone in such a situation, leave him alone in such a situation, या नहीं तो leave him alone in this condition. Next sentence, ऐसे में तुम्हें अपनी माता पिता की बात सुननी चाहिए। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे you should listen to your parents in such a situation, you should listen to your parents in such a situation, या you should listen to your parents in this condition. Hey guys, इसे जुड़े मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, उसको ट्रांसलेट कीजिए कीजिए कमेंट बॉक्स में। यदि आप कोई गलती करेंगे तो मैं आपको करेक्ट करके बता दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन को वेट कर ले ताकि मेरा रोज आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching video friends.